नवरात्र के पर्व का समापन का समय धीरे धीरे अब पास आते जा रहा है। maa durga के विसर्जन का दिन 15 अक्टूबर को है। ऐसे में जब नवरात्र की शुरुआत होती है तो उस समय maa durga की चौकी और कलश की स्थापना की जाती है। ऐसे में जब maa durga का विसर्जन करना होता है तो उनके साथ कलश, नारियल, सुहाग की सामग्री और चावल का क्या करना चाहिए, ये हमारे मन में ख्याल आता है और इसका कुछ खास उपाय भी होते हैं जिससे कि हमें बहुत फ़ायदा भी मिलता है। तो नवरात्र के दौरान अगर रखे चावल हैं उनका हमें क्या करना चाहिए। जैसे कलश में जो आपने नारियल को रखा था उसे आप फोड़कर प्रसाद के रूप में ग्रहण करें और परिवार को दें। इसके अलावा यदि आप नारियल को ग्रहण नहीं करना चाहते हैं तो नारियल को अपने परिवार के लोगों के ऊपर से वार कर किसी नदी में प्रवाहित कर दें। नवरात्रि के समय जो आपने घट के ऊपर चावल रखे हैं उसे आप अपने घर के अनाज में, दाल में अन्नपूर्णा का वास होता है। यदि आप यह नहीं करना चाहते हैं तो उस चावल को आप पशु पक्षियों को डाल दें। अब घट में जो आपने जल रखे थे उसे आप अपने घर वालों को पिलाएं। इसके अलावा जो आपने देवी maa durga को श्रृंगार चढ़ाए हैं उसे घर के महिलाओं को इस्तेमाल कर लेना चाहिए। यदि आप घर की महिलाओं को श्रृंगार नहीं कर पाती तो आप किसी गरीब महिला को दे दें। इसके अलावा अपने कलश में हल्दी रखा था उसे निकाल कर घर के खाने में इस्तेमाल करें, परंतु एक बात का ध्यान रखें कि इस हल्दी का उपयोग आप तामसिक भोजन में ना करें, यानी जैसे लहसुन और प्याज आप किसी सब्जी में डालते हैं तो उसमें ना डालें। जिस जगह आपने चौका डाला था उस जगह आप रोज़ एक दिया ज़रूर जलाएं। कलश में जो आपने पैसे डाले हैं उसे आप किसी गरीब को दान दे दें। तो ये थी खास जानकारी कि आप कलश के चावल और नारियल का क्या कर सकते हैं। तो अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा, जय माता दी।